हमारे भारत के इतिहास में जर्नियालिजम के लिए एक लांचना स्पथ गटना है इतनी कठिनाये से हम हमारी स्वतंत्रता मिलाई और वहां कुछ से धानत रखे कुछ कानून बनाए उसमें से एक बहुत इंपॉर्टन्ट कानून जो है ओफिसियल सिक्रेट एक्ट जिसका जिक्र अन्तूनीजी ने किया है जब भी इस देश में कभी लडाई का निर्ने लेना पड़ता है कभी इंटिलिजन्स का सहरा लेके हमारा अपने देश की रक्षा के लिए कब कुछ काम करना पड़ता है तो उसमें प्रमुक चार लोग रहते हैं चार मिनिस्टर्स रहते हैं जो सेक्रेटी की बात कहते हैं इंक्लूडिंग यने से नाशनल सेक्यूरिटी अडवाइजर तो जो अभी यारनब गोस्वामी ने किया वो केवल देश के लिए नहीं तो पूरे जर्नालिजम के लिए एक लांचना स्पद्ध चीज है जैसे इतने साल में किसी जर्निलिस्ट ने किसी संस्ता ने इस तरह का नैशनल सेक्यूरिटी एक्ट के बारे में उलंगन किया आए ऐसी घटना इस देश में नहीं हो गई थे हमने दो तीन युद्ध भी देखे अलग अलग पार्टी के सरकारे देखे उसमें भी इस तरह के बात ऑफिशिल सिक्रेट डिस्क्लोज करने की बात नहीं हो गए थे अट अन्तुनी जी ने अभी कहा वो तो डिफेंस मिनिस्टर थे और क्या सिस्टम होती है वो भी कहा तो विशिष्टा बाला घाट के बारे में और पुल्वामा से भी ले ले जब कहीं खुशिया मना रहे थे कहां खुशिया मना रहे थे लेकिन देश तो चालीस लोग हमारे जवान मृत्य हो गए थे उसमें दुख में थे दुख मना रहे थे और कहीं लोग फोन पे बात कर रहे थे कि हमारे देश का अभी भला हो जाएगा कैसा भला हो जाएगा और कौन भला करेगा ये भी संभाशन है उसमें तो ये अन्तुनी जी ने जो कहा कि इसकी इंक्वाइरी होनी चाहिए पर्टिकुलर्ली अफिसियल सिक्रेट एक के बारे में जो ये लिकाउट हो गया है ये हमारे देश के लिए और अगले आने ओले सरकारों के लिए भी बहुत महतुपूर्ण बात है तो पार्लेमेंट में तो ये इस पर उठाएंगे लिकिन सरकार ने इस पर जो ऑफिसियल सिक्रेट एक के बारे में जो करना है वो आभी तक नहीं किया है और ये सभी कई बंबई की रेकॉर्ड में डिस्क्लोज हो रहे है कई यहां के रेकॉर्ड में डिस्क्लोज हो रहे है और मुझे पूरा विश्वास है कि इतना सब होने के बाद अभी तुरन तो इसकी इंक्वाइरी करेंगे और देश को बताएंगे कि किस तरह का काम किया है लेकिन हम तो चाहते है कि जो गुना किया है उन्होंने उसके सजा मिलनी चाहिए